आज के इस एपिसोड में हम बात करने वाले हैं टीसीएस स्टॉक और साथ में ही कंसीडर करेंगे हैप्पीएस्ट माइंड स्टॉक के बारे में। तो सबसे पहले हम टीसीएस को डिस्कस करेंगे, जिसका मुख्य कारण ये है कि शायद आपको पता ही हो कि 12 जनवरी को एक बोर्ड के द्वारा बैठक में अनाउंस किया गया था कि बाईबैक शेयर लगभग चार करोड़ के आसपास का अप टू फोर करोड़ शेयर जो है बाईबैक किया जाएगा, जिसका टोटल वैल्यूएशन 18,000 करोड़ के आसपास का था। और जो शेयर का प्राइस रखा गया है वो फोर्टीन फाइव हंड्रेड यानी कि पैंतालीस सौ के आसपास का पर शेयर का वैल्यू रखा गया है, जिसका डेट आते हुए दिखा है तेईस फरवरी को, रिकॉर्ड डेट भी आते हुए दिखा है। लेकिन इससे पहले अगर इसके टेक्निकल चार्ट को हम देखें तो हम पाते हैं कि ओवरऑल मार्केट सेंटीमेंट बियरिश है, जिसके कारण ये स्टॉक उनचालीस सौ के रेजिस्टेंस को क्रॉस नहीं कर पा रहा है। उनचालीस सौ के क्रॉस करते इस स्टॉक का टारगेट आपको चौवालीस सौ, चौवालीस सौ पचास के आसपास शॉर्ट टर्म में आते हुए दिखेगा। लेकिन चूंकि ओवरऑल मार्केट बियरिश है, जिसके कारण ये स्टॉक उनचालीस सौ से लेकर के सैंतीस सौ के आसपास ही कंसोलिडेट होते हुए दिखता है। इस समय डेली टाइम फ्रेम में ये स्टॉक ट्वेंटी डे और मूविंग डे दोनों एवरेज के नीचे ट्रेड होते दिखता है। और पर्सनली जब ये दोनों मूविंग एवरेज के नीचे, फिफ्टी डे मूविंग एवरेज के नीचे कोई भी स्टॉक हो तो उस स्टॉक में पर्सनली मैं शॉर्ट टर्म बुलिश व्यू नहीं देखता हूं। लेकिन चूंकि इस स्टॉक का ब्रेकिंग न्यूज आते हुए दिखा है और रिकॉर्ड डेट भी आ गया है, तो इस वजह से अगर शॉर्ट टर्म में भी इस स्टॉक में पोजीशन बनाया जा सकता है, जहां स्टॉप लॉस आपको छत्तीस सौ बीस के आसपास के स्टॉप लॉस को लगा करके तैंतालीस सौ, तैंतालीस सौ पचास के टारगेट के लिए आप ट्रेड कर सकते हैं। ओवरऑल IT index को देखें तो IT index में भी हम पाते हैं कि जो चौंतीस सौ के आसपास का सपोर्ट है वो उसको रिस्पेक्ट करते हुए दिख रही है। कंटिन्यूअस दो बार उस सपोर्ट से बाउंस बैक आते हुए दिखा है। तो पर्सनली मेरा मानना होगा कि टीसीएस में शॉर्ट टर्म पोजीशन बनाया जा सकता है। <clears throat> और इससे पहले इस स्टॉक में हमने लगभग 2019 में देखा था कि इस स्टॉक में इससे पहले बाईबैक आया हुआ था। और साथ में ही अगर दूसरा स्टॉक की बात करें हैप्पीएस्ट माइंड, हैप्पीएस्ट माइंड भी जहां तेरह सौ के आसपास का कंटिन्यूअस सपोर्ट करते हुए और कंसोलिडेट होते हुए दिख रहा था, वहीं इस समय ये स्टॉक जो है दस सौ सत्तर के आसपास ट्रेड होते हुए दिख रहा है। इस स्टॉक के नेक्स्ट सपोर्ट की बात करें तो नौ सौ अस्सी के आसपास का सपोर्ट दिख रहा है। तो पर्सनली मुझे नहीं लग रहा है कि शॉर्ट टर्म में काफ़ी तेज़ी से स्टॉक के अंदर देखने को मिलेंगी। हालांकि जो रिसेंट ट्रेडिंग डे में हमने देखा, लास्ट ट्रेडिंग डे में ये स्टॉक दस सौ पचास के सपोर्ट को कंटिन्यूस रिस्पेक्ट करते हुए दिखा है। तो अगर ये स्टॉक दस सौ साठ बासठ के ऊपर मंडे को आपको ट्रेडिंग करते दिखता है तो दस सौ नब्बे के आसपास तक के टारगेट के लिए ट्रेड लिए जा सकते हैं। वही मेरा पर्सनल सजेशन हैप्पीएस्ट माइंड के अंदर ये रहेगा कि नौ सौ पचास, नौ सौ सत्तर के लेवल्स का वेट करना चाहिए। यहाँ से सौ रुपये की और गिरावट आ सकती है, क्योंकि ओवरऑल मार्केट सेंटीमेंट निगेटिव है। तो फिर मीडियम टर्म के लिए तेरह सौ पचास, चौदह सौ प्लस टारगेट के लिए हैप्पीएस्ट।